नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब आप सभी को मेरा Aman Gkains की तरफ से आपके एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक। तो चलिए इस वीडियो में हम आपको BA second year fourth semester के मध्यकालीन इतिहास के चैप्टर फाइव के महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने का प्रयास करते हैं। तो जिन लोगों ने अभी तक हमारे वीडियो को नहीं देखा है या तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, एक बार जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन दबा दे ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चैप्टर नंबर फाइव का नाम है फ्रांसीसी क्रांति, क्रांति का महत्व और विश्व पर प्रभाव। तो जिन्होंने कॉलेज में अपना मतलब यूनिवर्सिटी या कॉलेजों में एफिलेटेड कॉलेजों में अपना क्लास लिया होगा डेली, तो उनको समझ में आएगा। तो जिनको नहीं भी समझ में आएगा तो यो मतलब एग्ज़ाम देने से पहले वो एक बार इस वीडियो को देखकर जाए, आप अपना एग्ज़ाम आसानी से क्लियर कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन इसमें दिया है, फ्रांस में कर का जोड़ा सही क्रम क्या है? फ्रांस में कर का जोड़ा कौन सही है? तो उपयुक्त में से सभी हैं। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है कि दोस्तों फ्रांस की प्राचीन संसद का नाम क्या था? स्टेटस जनरल नाम था। क्या था? फ्रांस की प्राचीन संसद का नाम स्टेटस जनरल। लुई चौदहवें का युग का लेखक कौन था? लुई चौदहवें का युग का लेखक वाल्टेयर था। ऑप्शन क्या है? ए इसका राइट आंसर है। फ्रांस किस महाद्वीप में है? यूरोप में है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। सत्रह सौ उन्नासी में फ्रांस का प्रथम संविधान किसने तैयार किया? सत्रह सौ नवासी में फ्रांस का प्रथम संविधान राष्ट्रीय सभा ने तैयार किया। ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका राइट आंसर है। रूसो का जन्म कहाँ पर हुआ? स्विट्जरलैंड में हुआ। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। स्टेटस जनरल का उद्घाटन कब हुआ? स्टेटस जनरल का उद्घाटन तेईस जून सत्रह सौ नवासी ईस्वी को हुआ था। समान इच्छा के सिद्धांत का प्रवर्तक कौन है? समान इच्छा के सिद्धांत का प्रवर्तक रूसो हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आगे क्वेश्चन क्या दिया है? लुई सोलहवें के शासनकाल में निम्न में से कौन अर्थ मंत्री नहीं था? मार्स। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। बास्तिल किस राज्य से संबंधित था? बास्तिल फ्रांस के संबंधित था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। मेरी एंतवा दिया है एंतवायनेत किसकी पत्नी थी? लुई सोलहवां की थी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। बुर्बो वंश के राजा ने किस देश में शासन किया? फ्रांस में शासन किया। पेंथियन सोसाइटी का संस्थापक कौन था? पेंथियन सोसाइटी के संस्थापक बेबूफ थे। कौन थे? बेबूफ। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। अठारह सौ एक इस अठारह सौ एक में किस पोप द्वारा नेपोलियन के साथ समझौता किया गया था? पोप पियू पंचम के द्वारा नेपोलियन के साथ समझौता किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है।
हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, पेरिस की स्त्रियों ने वर्साय पर कब धावा बोला था? पाँच अक्टूबर सत्रह सौ नवासी ईस्वी को वर्साय की वर्साय पर धावा बोला था। मांटे क्या है, मांटेस्क्यू ने कौन सी पुस्तक लिखी? मांटेस्क्यू ने कौन सी पुस्तक लिखी? उपयुक्त में से सभी पुस्तक लिखी। किस लेखक ने टिप्पणी की टेनिस कोर्ट की शपथ फ्रांसीसी क्रांति का वास्तविक प्रारंभ थी? लियो गरसाय। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। मानव तथा नागरिकों के अधिकार की घोषणा किस सभा ने की थी? राष्ट्रीय सभा ने। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। श्वेत आतंक किसके शासनकाल में हुआ? लुई सोलहवां के शासनकाल में हुआ। टेनिस कोर्ट की शपथ संबंधित है। टेनिस कोर्ट की शपथ किससे संबंधित है? फ्रांसीसी क्रांति से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। वर्साय का प्रसिद्ध महल अवस्थित था। वर्साय का यानी कि प्रसिद्ध महल अवस्थित था, फ्रांस में अवस्थित था। वाल्टेयर का जन्म कब हुआ था? वाल्टेयर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो सोलह सौ उनचास ईस्वी में फ्रांस में वाल्टेयर का जन्म हुआ था। सामाजिक समझौता सोशल कंटेंट है कंटेक्ट रचना है तो किसकी है? रूसो की है। बास्तिल का पतन कब हुआ? चौदह जुलाई को बास्तिल का पतन हुआ। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। क्रांति के समय फ्रांस का राजा कौन था? लुई सोलहवां था। ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका राइट आंसर है। इमाइल के लेखक कौन थे? रूसो थे। इमाइल के लेखक रूसो थे। आगे क्वेश्चन दिया है, मानवाधिकारों की घोषणा किस क्रांति की देन है? फ्रांसीसी क्रांति की देन है। स्टेटस जनरल किस देश से संबंधित था? फ्रांस से संबंधित था। मीरोबा कहते हैं मीराबो की मृत्यु कब हुई थी? मीराबो की मृत्यु दो अप्रैल सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी को हुई थी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। क्रांति के दौरान निम्नलिखित में से कौन से रंग फ्रांस के राष्ट्रीय रंग थे? क्रांति के दौरान निम्नलिखित में से कौन से रंग फ्रांस के राष्ट्रीय रंग थे? नीला, सफेद, लाल। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है किंतु वह हर समय जंजीरों में जकड़ा है। यह कथन किसका है? यह कथन रूसो का है। लुई सोलहवां फ्रांस की गद्दी पर आसीन हुआ, यानी लुई सोलहवां फ्रांस की गद्दी पर कब बैठा? सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में बैठा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। फ्रांसीसी क्रांति के दौरान कौन वित्त मंत्री प्रोटेस्टेंट था? नेकर। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। मुद्रायुक्त पत्र किस देश में प्रचलित था? मुद्रायुक्त पत्र फ्रांस में प्रचलित था। किस विचारक को क्रांति का मसीहा कहा जाता है? रूसो को क्रांति का मसीहा कहा जाता है।
फ्रांस में सुविधाहीन वर्ग को क्या कहा जाता था? तृतीय स्टेटस कहा जाता था। फ्रांस में सुविधाहीन वर्ग को तृतीय स्टेटस कहा जाता था। इनमें से कौन कहता है कि मैं ही राज्य हूँ? लुई सोलहवां। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। द पर्सियन लेटर्स निम्नलिखित में से किसकी लेखा रचना है? द पर्सियन लेटर्स निम्नलिखित में से मांटेस्क्यू की है। किसकी है? मांटे मांटेस्क्यू की रचना है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। मैडम रोला किस दल की नेता थी? मैडम रोला जीरो दिन्स की नेता थी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। राष्ट्रीय सभा का पुराना नाम क्या था? स्टेटस जनरल था। मांटेस्क्यू की मृत्यु किस वर्ष हुई? सत्रह सौ पचपन ईस्वी में हुई। फ्रांस में सामंती व्यवस्था का पतन कब हुआ था? सोलह छः अक्टूबर सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस में सामंती व्यवस्था का पतन हुआ था। टेनिस कोर्ट की शपथ संबंधित है, लुई सोलहवां से संबंधित है। फ्रांस की सभा ने पदाधि पादरियों का लौकिक विधान की घोषणा की राष्ट्रीय सभा में। ऑप्शन नंबर क्या है? ए राइट आंसर है। Reflection on the reflection reflection on the revolution of France के लेखक कौन है? एडम कहते हैं एडमंड बर्क हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। हे स्वतंत्रता तेरे नाम पर क्या अपराध हो रहे हैं, यह कथन किसका है? मैडम रोला का है। निम्नलिखित में से कौन the spirit of the laws के लेखक कौन है? मांटेस्क्यू हैं। कौन है? Montesquieu. Option number D right answer. स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का नारा किसने दिया? रूसो ने दिया था। मेरी एंत्वायंत मेरी एंत्वायनेत किस देश की राजकुमारी थी? ऑस्ट्रिया की थी। एंड्रियानोपुल की संधि कब हुई थी? एंड्रियानोपुल की संधि चौदह सितंबर अठारह सौ उनतीस ईस्वी में हुई थी। फ्रांस में क्रांति के पूर्व पवित्र रोमन समाज का सम्राट होता था ऑस्ट्रिया हंगरी का सम्राट। सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति के समय रूस में शासन था कैथरीन महान। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। सत्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में रूस एवं ऑस्ट्रिया की महत्वाकांक्षाओं को रोकने के लिए हुई थी त्रिमुखी संधि हुई थी। क्रांति के समय फ्रांस की 25 करोड़ जन, जनसंख्या में सामंतों और पादरियों की संख्या थी केवल एक प्रतिशत। क्रांति के पूर्व फ्रांस के जागीरदारों और धर्माधिकारियों के में प्रत्येक के पास था फ्रांस की संपत्ति का पांचवा भाग था। क्रांति के पहले फ्रांस में कृषकों को विभिन्न करों के रूप में अपनी आय का देना पड़ता था लगभग 80 परसेंट हिस्सा। क्रांति के पहले फ्रांस में अधिक व्यापारी और औद्योगिक क्षेत्र का सबसे शक्तिशाली वर्ग था बुर्जुआ यानी मध्यम वर्ग। स्पिरिट ऑफ द लाज के लेखक मान मांटेस्क्यू हैं।
स्वर्ग को बदनाम चीज कहकर पुकारने वाले विद्वान कौन थे? वाल्टेयर थे। सोशल कंटेंट नामक पुस्तक की रचना की थी किसने? रूसो ने की थी। फ्रांस की राज्य क्रांति के पूर्व निम्नलिखित में कौन सा देश कृषक दास प्रथा में जकड़ा नहीं था? इंग्लैंड। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। पोलैंड का पहला बंटवारा हुआ था सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में। फ्रांस की राज्य क्रांति के पूर्व यूरोप के समाज में कौन सी श्रेणी नहीं थी? मध्यम श्रेणी नहीं थी, यानी सबसे नीचे वाली। पोलैंड का दूसरा विभाजन कब हुआ? पोलैंड का दूसरा विभाजन सन सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। फ्रांस में क्रांति के पूर्व जागीरदारों और धर्माधिकारियों के पास फ्रांस की संपत्ति का कितना भाग था? पांचवा भाग था, अभी हमने आपको बताया है। आगे क्वेश्चन, राज्य क्रांति के पूर्व फ्रांस में किसे थर्ड स्टेटस कहा जाता है? साधारण जनता को कहा जाता है। राज्य क्रांति के पूर्व फ्रांस के कुलीन श्रेणी के लोगों को स्वामित्व में कितनी भूमि थी? चौथाई भाग। क्रांति के पहले फ्रांस में कृषकों को विभिन्न करों के रूप में अपने आय का अस्सी परसेंट भाग देना पड़ता था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। स्वर्ग को बदनाम चीज निम्नलिखित में से किसने कहा? वाल्टेयर ने कहा। द स्पिरिट ऑफ लॉज के लेखक कौन है? मार्टिन है। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इसका राइट आंसर है। मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है लेकिन वह जब जगह मतलब बेड़ियों में जकड़ा हुआ है कथन रूसो का है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। सत्रह सौ नवासी की फ्रांस की क्रांति के समय कौन शासक था? लुई सोलहवां था। सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति के समय रूस में किसका शासन था? कैथरीन महान का शासन था। निम्नलिखित में से किसने दावा किया है कि मैं ही राज्य हूँ? चौदहवां लुई ने, लुई चौदहवां ने। चौदहवें लुई की मृत्यु कब हुई थी? सत्रह सौ पंद्रह ईस्वी में हुई थी। फ्रांस के राजा स्वेच्छाचार के ऊपर अंकुश लगाने वाली संस्थाओं पाल्मेमाओ पाल्मेमाओ की सदस्य संख्या कितनी थी? सत्रह थी। निम्नलिखित में से किस वर्ग के लोग प्रथम स्टेट यानी फर्स्ट स्टेट के सदस्य कहलाते थे? पादरी वर्ग। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। किस वर्ग के लोग द्वितीय स्टेट कहलाते थे? कुलीन वर्ग के लोग। फ्रांस में कृषकों को चर्च को कर देना पड़ता था गावेल। स्टेटस जनरल की अंतिम बैठक सत्रह सौ नवासी ईस्वी के पूर्व हुई थी, सोलह सौ चौदह ईस्वी के पूर्व हुई थी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। यदि रूसो का जन्म नहीं हुआ होता तो फ्रांसीसी क्रांति भी नहीं होती, किसने कहा है? मेजनी ने कहा है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। टेनिस कोर्ट की शपथ ली गई थी बीस जून सत्रह सौ नवासी ईस्वी में ली गई थी। ब्रासील का पतन कब हुआ था? चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी ईस्वी में ब्रासील का पतन हुआ था।
मानवाधिकारों की घोषणा पत्र तैयार हुआ था सत्ताईस अगस्त सत्रह सौ नवासी ईस्वी में मानवाधिकार सत्रह मानवाधिकार घोषणा पत्र तैयार हुआ था। लुई सोलहवें को मृत्युदंड दिया गया था नेशनल कन्वेंशन ने। लुई सोलहवें को मृत्युदंड दिया किसने दिया? नेशनल कन्वेंशन ने। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। आतंक के राज्य का पर्याप्त पर्याय किसे माना जाता है? आतंक का राज्य पर्याय किसे माना जाता है? राबयह पियरे को माना जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। कन्वेंशन का विसर्जन हुआ छब्बीस अक्टूबर सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में कन्वेंशन का विसर्जन हुआ। सर्वप्रथम निर्वाचित होने वाले किस डायरेक्टर ने पद लेने से मना कर दिया? सीए ने। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेपोलियन के कैम्पोफार्मियो में नेपोलियन के कैम्पोफार्मियो की संधि की ऑस्ट्रिया ने की। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। पांच डायरेक्टरों में किसकी सहानुभूति राज सत्तावादियों के साथ थी? कारणों की थी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। डायरेक्टरी के पतन में सबसे प्रमुख हाथ किस डायरेक्टर का रहा है? सीए का रहा है। डायरेक्टरी का अंत कब हुआ था? दस नवंबर सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में डायरेक्टरी का अंत हुआ था। Reflection on the revolution in France के लेखक वर्क हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। क्रांति क्रांति निरंकुशता की अपेक्षा असमानता के विरुद्ध विद्रोह थी, किसने कहा है? मेडलिन ने कहा है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। आयरिशों को संतुष्ट करने के लिए इंग्लैंड ने यूनियन एक्ट कब पास किया? अठारह सौ ईस्वी में पास किया। फ्रांसीसी क्रांति के स्मृति में पौधे लगाए गए हैं, हिंगल के पौधे। ऑप्शन नंबर क्या है? डी इसका राइट आंसर है। राइटर्स ऑफ मैन का लेखक टॉम पेन किस देश का था? इंग्लैंड का था। जुलाई सत्रह सौ नवासी में पेरिस के नागरिकों में बड़ी उत्तेजना थी क्योंकि राजा ने अर्थमंत्री नेकर को पदच्युत कर दिया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। ब्रेस्टाइल के पतन का बहुत गहरा प्रभाव पड़ा सामाजिक व्यवस्था पर। रानी मेरी एंटोनेट स्वभाव से ही विरोधी थी सुधारवादियों की। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। इसकी वीरता की प्रशंसा की थी किसकी? इसकी वीरता की प्रशंसा की थी लफायते ने। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। राष्ट्रीय सभा का सबसे अधिक योग्य व्यक्ति कौन था? मीराबो था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। एक धूर्त और आतंकवादी व्यक्ति था राब्सपियरे। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। टेनिस कोर्ट की शपथ लेने के समय मीराबो का साथ देने वाला कौन था? ए बी सी एच था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। इन क्लबों का जन्म तो क्रांति से, क्रांति के आरंभ से, यानी क्रांति के आरंभ में ही हो चुका है, किंतु अपनी शक्ति का प्रदर्शन उन्होंने विधानसभा व राष्ट्रीय सम्मेलन के काल में किया। यह कथन किसका है? कथन प्रोफेसर हेजेन का है।
जीरोदिस्त दल लक्ष्य प्राप्ति में थे, जीरोदिस्त दल लक्ष्य प्राप्ति में थे आचार्य युक्त। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। जैकोबिन्स का मत था कि सारे अधिकार और सारी सत्ता निहित है, किसके? जनता में निहित है, जनता के द्वारा। राष्ट्रीय सम्मेलन की प्रथम बैठक प्रारंभ हुई, तो राष्ट्रीय सम्मेलन की प्रथम बैठक 21 सितंबर सत्रह सौ बानवे ईस्वी में प्रारंभ हुई। फ्रांसीसी फ्रांसीसी सेनाओं ने संयुक्त शक्तियों को फ्रांसीसी सेनाओं ने संयुक्त शक्तियों को वल्लभी नामक स्थान में हराया था 20 नवंबर सत्रह सौ बानवे ईस्वी। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। राष्ट्रीय सम्मेलन की आज्ञा अनुसार लुई सोलहवें को मृत्युदंड दिया गया था इक्कीस जनवरी सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी को। फ्रांस का सैनिकवाद किस पर आधारित है? सशस्त्र राष्ट्र पर आधारित है। केवल पेरिस में ही आतंक आतंक कंकाल में मृत्यु दंड दिया गया था पाँच सौ पाँच हजार लोगों को। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। राष्ट्रीय सम्मेलन की सबसे बड़ी सफलता थी देश में राष्ट्रीय धर्म की शिक्षा और प्रचार। लुई सोलहवें को मृत्युदंड दिए जाने का परिणाम था, लुई सोलहवें को मृत्युदंड दिए जाने का परिणाम क्या था? फ्रांस के आतंक वातावरण की स्थापना हो गई थी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। राज परिवार द्वारा फ्रांस से भागने का प्रयास करने से जनता में उत्पन्न हो गया असंतोष और संदेह दोनों। सज्जनों में निर्दोष हूँ, मुझ पर लगाए गए आरोप मिथ्या हैं, मैं रक्त फ्रांस का भला करे, यह कहना है लुई सोलहवें का है। लुई सोलहवें को प्राणदंड दिए जाने से फ्रांस के शत्रुओं की संख्या बढ़ गई और उसके प्रति उनकी घृणा भी गहरी हो गई। यह कथन प्रोफेसर हेजेन का है। राष्ट्रीय सभा का सबसे अधिक योग्य व्यक्ति मीराबो था। बास्तिल के किले को लूटा गया, बास्तिल के किले को लूटा गया चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी ईस्वी में बास्तिल के किले को लूटा गया। असेंबली ने सामंतवाद को समाप्त कर मानव और नागरिक अधिकारों की घोषणा कब की थी? छब्बीस अगस्त को सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। राष्ट्रीय सभा के किस प्रकार के अधिकार को प्राकृतिक और न छीने जाने वाले अधिकार के रूप में प्रस्तुत किया? संपत्ति का अधिकार। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। एक धूर्त और आतंकवादी व्यक्ति था, राब राब्स पियरे था। यह एक धूर्त और आतंकवादी व्यक्ति था। राष्ट्रीय सभा ने ऐसा है राष्ट्रीय सभा ने एसाइग्नेटस को किस रूप में जारी किया? पत्र मुद्रा के रूप में जारी किया। टेनिस कोर्ट की शपथ लेते समय मीराबो के साथ कौन दिया था? ए बी सी एज ने। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। मानव अधिकारों की घोषणा में कितने अनुच्छेद थे? सत्रह अनुच्छेद थे। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
तो गाइस हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन राष्ट्रीय महासभा के प्रमुख कार्य हैं? तो दिए गए सभी क्या हैं, राष्ट्रीय सभा के प्रमुख यानी इंपॉर्टेंट कार्य है। इन क्लबों को जन्म को इन क्लबों का जन्म तो क्रांति के आरंभ में ही हो चुका है, किंतु अपनी शक्ति का प्रदर्शन उन्होंने राष्ट्रीय सभा सम्मेलन के काल में किया। कथन प्रोफेसर हेजेन का है। फ्रांस में उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी के संविधान के अनुसार संपूर्ण देश को कितने प्रांतों में विभक्त किया गया यानी बांटा गया? तिरासी प्रांतों में विभक्त किया गया। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। मीराबो की मृत्यु कब हुई थी? सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुई थी। व्यवस्थापिका सभा की स्थापना हुई थी तीस सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में व्यवस्थापिका की स्थापना हुई थी। राष्ट्रीय कन्वेंशन की प्रथम बैठक कब हुई थी? इक्कीस सितंबर सत्रह सौ बानवे ईस्वी में राष्ट्रीय कन्वेंशन की प्रथम बैठक हुई थी। राष्ट्रीय कन्वेंशन में जैकोबिन दल के सदस्यों की संख्या कितनी थी? राष्ट्रीय कन्वेंशन में जैकोबिन दल के सदस्यों की संख्या सौ थी। ऑप्शन नंबर सी क्या है, इसका राइट आंसर है। राष्ट्रीय कन्वेंशन में जीरोदिस्त दल के सदस्यों की संख्या कितनी थी? दो थी। राष्ट्रीय कन्वेंशन में जीरोदिस्त दल के सदस्यों की संख्या दो सौ थी। निम्नलिखित में से किसने कहा था राजा को मरना चाहिए जिससे राज्य जीवित रह सके? रा, राब्स पियरे ने कहा था। राष्ट्रीय कन्वेंशन में कितने सदस्यों ने लुई सोलहवें को मृत्युदंड के पक्ष में मत दिया? तीन सौ सत्तासी ने। लुई सोलहवें को मृत्युदंड दिया गया इक्कीस जनवरी सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लुई सोलहवें को मृत्युदंड दिया गया। मेरा खून फ्रांस की समृद्धि का कारण बने, राष्ट्र चिरंजीवी हो, यह कथन किसका है? लुई सोलहवां का है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। फ्रांस के विरुद्ध प्रथम गुट इंग्लैंड, हाईलैंड, स्पेन, ऑस्ट्रेलिया और प्रसा आदि का निर्माण कब हुआ था? सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इसका राइट आंसर है। फ्रांस में बुद्धि का उत्सव मनाया गया दस नवंबर सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। दांते की मृत्यु कब हुई थी? दांते की मृत्यु सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में हुई थी। क्रांति के समय लोकतांत्रिक प्रशासन पर अधिकार गुण तथा आतंक है, क्योंकि बिना गुण के आतंक हानिकारक हैं एवं बिना आतंक के गुण शक्तिहीन है। कथन किसका है? राब्स पियरे का है। ऑप्शन नंबर क्या है? डी इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किसने कहा है कि गणतंत्र का अर्थ है इसके विरोधी तत्वों का विनाश? जेंट जूस्त ने। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। फ्रांस का सैनिकवाद किस पर सिद्धांत पर आधारित था? सशस्त्र राष्ट्र पर आधारित था। राष्ट्रीय कन्वेंशन की सबसे बड़ी सफलता क्या थी? देश में राष्ट्रीय धर्म की शिक्षा और प्रचार करना। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। डायरेक्टरी का शासनकाल कब से कब तक रहा? सत्ताईस अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर से उन्नीस नवंबर सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी तक डायरेक्टरी का शासनकाल रहा। पेंथियन विद्रोह हुआ सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में पेंथियन विद्रोह हुआ।
फ्रांस के किस वर्ष के विधान यानी किस वर्ष के संविधान को गणराज्य का प्रथम संविधान कहते हैं? सत्रह सौ तिरानवे के, ठीक है, फ्रांस के सत्रह सौ तिरानवे के संविधान को गणराज्य का प्रथम संविधान कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। फ्रांस के किस वर्ष के संविधान को गणराज्य का तृतीय वर्ष का संविधान कहते हैं? सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी को। फ्रांस में डायरेक्टरी का शासनकाल था। फ्रांस में डायरेक्टरी का शासनकाल था, धूर्ताओं का था, षड्यंत्रियों का था। ऑप्शन नंबर क्या है? डी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर दिया है किस वर्ष फ्रांस में डायरेक्टरी की स्थापना हुई? सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में। फ्रांस की सत्रह सौ नवासी ईस्वी की क्रांति का आरंभ था। तीस जून सत्रह सौ नवासी को टेनिस कोर्ट की शपथ। मेरे पश्चात प्रलय होगा, यह शब्द किसने कहा है? लुई पंचदश ने कहा है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। किस इतिहासकार ने लुई सोलहवें के शासनकाल को द ईरा ऑफ रिप्रेटेंट मोहर मनोहर मनोहर चे कहा? एक्टन ने। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। फ्रांस की राज्य क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी का नारा था स्वतंत्रता के लिए है मातृत्व एवं समानता। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। निम्न में से किसे दी ऑस्ट्रियन या मैडम डिफिसिट के नाम से पुकारा जाता है? मेरी एंटोनेटी को। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। स्टेटस जनरल के कितने भाग हैं? तीन भाग हैं। लेत्रे दे सासे का अभिप्राय था प्रभावी व्यक्ति द्वारा बिना किसी पूर्व सूचना के किसी भी व्यक्ति को इस पत्र को दिखाकर गिरफ्तार कर सकने का अधिकार था। प्रथम स्टेटस जनरल का अधिवेशन कब हुआ? सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुआ। फ्रांस की क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी के समय फ्रांस के किस वंश का शासन था? बुर्बो का था, बुर्बो वंश। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। चर्च द्वारा वसूल किए जाने वाले धार्मिक कर का नाम क्या था? टाइथ नाम था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। फ्रांसीसी विचारों का पूर्ण दर्पण रोज किसे कहा जाता है? वाल्टेयर को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। स्पिरिट ऑफ द लॉज कानून की आत्मा का लेखक कौन है? मॉन्टेस्क्यू है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। तृतीय वर्ग ने स्वयं को राष्ट्रीय सभा घोषित किया। कब किया? सत्रह जून सत्रह सौ नवासी ईस्वी को घोषित किया। चौदह जुलाई को फ्रांस की क्रांति इतिहास में कौन सी महत्वपूर्ण घटना घटी? ब्रासील का पतन। ऑप्शन नंबर क्या है? चौदह जुलाई को फ्रांस की क्रांति के इतिहास में ब्रासील का पतन हुआ। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। संविधान सभा का सबसे महत्वपूर्ण कार्य था मानव अधिकारों की घोषणा करना। यह हमारे संविधान सभा का सबसे महत्वपूर्ण कार्य था उस समय का, यानी पहले, ठीक है, लगभग बीस सौ तीस सौ मतलब बीस तीस ईसा पूर्व।
Reflection on the revolution in France ग्रंथ के लेखक बर्क हैं। मुनरो सिद्धांत की घोषणा कब हुई? 2 दिसंबर 1823 ईस्वी में मुनरो सिद्धांत की घोषणा हुई। यूनानियों की गुप्त क्रांतिकारी संस्था हितेरिया फिल्के का गठन स्थान पर हुआ, ओडिशा स्थान पर हुआ। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। तो गाइस जिन लोगों ने अभी तक इस हमारे वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ठीक है, तो यदि कोई भी इस वीडियो में त्रुटि हो उसके लिए क्षमा चाहते हैं। और एग्जाम देने से पहले medieval history BA second year fourth semester का इस वीडियो को देखकर जरूर जाएं।